नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चैनल चार जागंदर मिस्सा में दोस्तों अगर आप अपनी लाइप में कुछ नहीं शीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा कन्यराश 11 अगस्त से 6 सितंबर 2021 अब होगा असली खेल सुरू रोक सको तो रोक लो जी हां दोस्तों कन्यराश वालों वीडियो का टाइटल देखकर आप समझ ही गए होंगे कि आज में किस बिसाय में बात करने जा रहा हूं जी हां कन्यराश वालों आने वाले समय में आपके जीवन में बड़ा उलट फेर होने जा रहा है क्योंकि जोतिस सास्त्र के अनिस्वार 11 अगस्त 2021 बुद्धवार के दिन प्रत्वी के निकटतम शुक्र ग्रह रासी परवर्तन करने जा रहे हैं और यह रासी परवर्तन आपके लिए इसले महतपून होने जा रहा है क्योंकि शुक्र को धन और लक्ष्मी का कारक ग्रह माना गया है तो साथी वहीं पर आपके शुक्र शुबिधाओं में बढ़ोत्री करते हैं तो वहीं रिलेसंसिप में लावप्रद रहता है तो वहीं पत्पतनी के तनाव को भी दूर करता है कन्यराश वालों आपके लिए यह शुक्र ग्रह का रासी परवर्तन महतपून इसलिए होने जा रहा है क्योंकि 11 अगस्त 2020 से 6 सितंबर 2020 तक शुक्र ग्रह शिंग रासी से निकल कर आपकी रासी से यानि की स्वैम की रासी में यानि क कन्यराश में प्रवेश करने जा रहे हैं जिसके कारण देश और दुनिया में बड़े बदला होंगे आंधी तूफान वारिस यहां तक कि कुछ बीमारियों का बढ़ोतरी भी देखने को मिलेगा लेकिन दोस्तों इसका अधिक प्रभाव आपकी रासी कन्यराश पर क्योंकि आपके सोयम की राशी में शुक्र का गोचर हो रहा है और आपके लगन में शुक्र का गोचर हो रहा है इसलिए कन्यराश क्यात को काफी महतपूर माना जा रहा है यह है और 11 अगस्त से लेकर 6 सितंबर के बीच में आपको यनि अब आपके जीवन का असली खेल सुरू होने वाला है रोंक सको तो रोंक लो जी हाँ कन्य रास कयतकों आपकी आर्थिकिस्ति, बिजिनेस ब्यापार, दामपत्य जीवन, नौकरी, दुकान, प्रेम जीवन, लबलाइब, बैवाहिक जीवन, स्टुजन, स्वास्त, सभी पहलूं के बारे में बिस्तार से चर्चा करेंगे इसलिए कन्य रास की जातक यदि आप हैं तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों चलिए सुरुआत करते हैं कन्य रास केतकों शुक्र ग्रह का रासी परवतन आपको कई मामलों में बहुत ही बेहतरीन रहने वाला है देखें यहाँ पर आपका जो सुचने का नजर्या होगा, काफी बेहतर होगा आप इसमें शुक्षिवधाओं में ब्रद्धी करेंगे क्योंकि शुक्षाधन के कारक माने जाते हैं, लक्षमी के कारक माने जाते हैं, यहाँ पर सुक्र ग्रह है शुक्र का रासी परवतन कन्य रास केतकों आपके शुक्षुधाओं में बरहुतरी करेगा आपके जीवन में अब असली खेल सुरू होगा यानि जीवन में आपको बहुत शारी ऐसे कुछ घटनाई भी होंगे जिनको आपको रोकना बहुत जरूरी है जिन से सावधानी बरतनी जरूरी है देखें सबसे पहली बात तो ये कि आपको इस समय किश्री को उधार करजा नहीं देना है बिवादा से दूरी बनाए रखें अगर कोई मामला कोड के चेहरी तक पहुंच गया है तो यहाँ पर सुल जहाने की कोशिश भी करनी होगी करनी रासके आतकों बेबज़े छोटी छोटी बातों को तूल नहीं देना है आपस में पत पतनी की बीश तालमेल बेतर बनाना है घरेलू संबंद जो होगा करनी रा करनी रासके आतकों तो शुक्र करके इस रासी परवरतन के चलते आपको उन तमाम चीजें से लाब होगा और करनी रासके आतकर यदि आप इसमें होटल के काम में हैं या फिर जैसे कि आप ब्यूटी पालर का काम करते हैं कास्टमेटिक यादि कि कोई भी यादिस से अगर आपका बिजनेस भ्यापार है जोसे कि आपको इस में ब्यूटी पालर का काम करते हैं चूडियों बगारा का काम करते हैं जोईलिरी काम करते हैं इन तमाम छेतरों डश्रापको जवर्जस्त फायदा होने वाला है करने रास क्यात को शुक्र का यह रासी परिवर्तन आपके जीवन में अब असली खेल सुरू करने जा रहा है कि इसमें अब आपके जीवन में बहुत बड़ा बदलाव लेकर आ रहा है बहुत बड़े परिवर्तन लेकर आएगा नोकरी में इस्थानांतरन की यो आपको मन काफी प्रसंट रहेगा राजिनितिक शेतर से अगर जुड़े हो तो लाब होगा नए बाहन की खरीदारी कर सकते हैं कन्य रासक्यात को नए बाहन का शुक प्राप्त होगा अभी तक अगर आपको नए बाहन की प्राप्ती नहीं हुई थी तो इस नए बाहन के प्राप्ती से आपके घर की यह महौल होगा काफी अच्छे रहगा घर के अनेक प्रकार के शुक शुबधाएं बरहोतरी करेंगे दामपत्ती जीवन की बात करें तो दामपत्ती जीवन में तालमेल बहतर बनाके चलना होगा वरना बिवाद भी चल सकता है बात कोट के चेहरी तक पढ़ सकती है क्योंकि हमने कहें पहले ही का कि अब होगा आपके जीवन का शली खेल सुरू रोक सकतो रोक लो बिवादों से आपको दूरी बनाया रखना है पत्पतनी की भीश तालमेल बहतर बना के चलेंगे तो कन्यरा कामलों में आपके लिए काफी बहतर साबित होगा क्योंकि यहां पर देखा जाए कन्यरास के अधको तो भाग भाव के स्वामी शुक्र ग्रहे हैं तो और आपके दूसरे भाव की यानि की धन और भाग दोनों का साथ मिलेगा कन्यरास के अधकों अब आपके जीवन में अस लिए खेल सुरू होगा और जीवन में यहां पर अगर बात किया जाए तो आप कई प्रकार के शुक्षुधाओं में ब्रद्धी करेंगे कन्यरास के अधको एक देखें लब लाइप आपकी बहुत खूब सूरत है लब पार्टनर को ज़्यादा शमय दे रहे हैं उनके अगर आप किसी अच्छे संस्था में दाखिला लेना चाहते हैं तो यह अपसर आपके लिए काफी महतपूर कहा जा सकता है आपके मन मुताबिक जगह पर आप दाखिला ले सकते हैं यानि कि आपके च्छाओं के अंसारी आपको दाखिला मिलता नजराएगा कुल मिला के कह तो इस्तिया काफी बहतर और आपके पक्ष में आ रही है इन इस्तियों को आपको लाब भी उठाना है करने राज के आतों यहां पर घर परिवार कर श्रपोर्ट मिलेगा घर परिवार की स्था यह जो यह जो अगस्त का सुरुआत महिन चल रहा है ग्यार अगस्त से लेकर और यहां पर देखा जाए तो 22 अगस्त तर चुकि स्रावन का महीना रहेगा तो इसका भी लाव आपको लेना है धार्मिक कारियों में आपके रूची बढ़ेगी धर्मकर्म से सम्मंदित कार भी करेंगे तो कनियरास के जातकों शुक्र ग्रह का राशी परवरतन 11 गस्त से 6 सितंबर तक आपके श्वेम की राशी लगन पे रहेंगे तो मन मस्तिसक से जो सोचेंगे बहुती बहतर सोचेंगे और नई कार करेंगे घर में तो सुक्षिवधा में ब्रद्धी करेंगे शाथी साथी ज़त कलाव मिलेगा पत्पत्नी में यानि पत्पत्नी के वीचे आपसे संबंद बेहतर होंगे और संतान प्राप्ति की योग बन रहें संतान की चाहत आपको यानि मिलती नजरागि लेकिन आपको बाहन का प्रियोग कम करना है वरना दुरगटना भी हो सकती है उपाई की बात करें तो करनी रास के जात को निश्चित और पे अगर आपको इस सुक्र रहे के राशी परवर्तन के समय ग्यारा गश्त से लेकर 6 सितंबर के बीच आपको उपाई सिर्फ ये करने है कि शुक्रवार के दिन आप भोले नात को आप थोड़े से चावल या फिर मिस्त्री ज कर सकते हैं सफेद वस्त्र दान कर सकते हैं सारी चीजे या आप ये सारी चीजे करें के तो आपके लिए बहुत अच्छ रहेगा तो ये था करनी रास के जाते हों के लिए 11 अगस्त से लेकर 6 सितंबर 2020 तक कर आशिवल जो कि सुक्र के राशी परवर्तन से अब आपकी जीव